So hey guys welcome back मैं हूं ईशान और आज के वीडियो में बात करने वाला हूं important question for chapter light class tenth 2021 boards के लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं। एनसीईआरटी मैं ज़्यादा प्रेफर करता हूं, अगर आपको तैयारी करनी है boards की तो एनसीईआरटी से बेस्ट बुक आपको कहीं नहीं मिलने की है। और इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको मिड में से क्वेश्चन बताऊंगा जो कि आपको मल्टीपल चॉइस में भी हेल्प करेंगे और ऑब्जेक्टिव टाइप जितने भी क्वेश्चन होंगे, ठीक है, और केस स्टडी वगैरह जो भी सारे क्वेश्चन होंगे वो आपको बहुत हेल्प करने वाले हैं। और इस वीडियो का एंड तक जरूर देखिए। और ये इस चैप्टर की मैंने काफ़ी वीडियोस डाल रखे हैं, तो लिंक में आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से आप जाकर इस चैप्टर की वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं कि लाइट चैप्टर में से इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या हो सकते हैं आपके लिए। तो अगर आपको थोड़ा ब्रीफ में पढ़ना है तो आप यहाँ से स्फेरिकल mirror जरूर पढ़ना। Spherical mirror in the sense concave और कॉन्वेक्स लेंस के डायग्राम आपको जरूर देखना है। साथ में आपको यहाँ पर ये वाला पॉइंट आपको ब्रीफ में पढ़ सकते हैं अगर आपको थोड़ा सा स्टडी करनी है मल्टीपल चॉइस के लिए, ठीक है। नेक्स्ट मैं इंपॉर्टेंट की बात करता हूँ, ये वाला टेबल आपको जरूर पढ़ना है चैप्टर लाइट के लिए। जिन्होंने नहीं पढ़ा वो बहुत पछताएंगे क्योंकि ये टेबल 2019 में से भी इसमें से क्वेश्चन आया, 2020 में भी और 2018 में भी, मतलब प्रीवियस ईयर में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा है ये टेबल, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, ये डायग्राम आपके कैसे फाउंड हुए इस पर भी एक वीडियो जाकर लिंक डिस्क्रिप्शन में वहाँ पर आप देख सकते हैं, वहाँ पर आपको बताया गया है कि कैसे कैसे इनके ये चीज़ें फाउंड हुई हैं, ठीक है ना। ठीक है, नेक्स्ट पर बात करते हैं, यूजेस हमेशा आते हैं, इनको बात को ध्यान में लेकर चलना आपको। ये वाला, ये वाला आपको ज़रूर आ, देखना है कि ऑब्जेक्ट अगर आपकी इनफाइनाइट पर रखी है तो आ, ठीक है, इमेज एफ पर बनेगी, और अगर ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पोल के बीच में रखी है तो इमेज क्या बनेगी between P and F. Size of image क्या होगा, हाईली डिमिनिश या डिमिनिश वर्चुअल एंड इरेक्ट। ये है आपका कॉन्वेक्स mirror के लिए, जो भी इमेज फॉर्म्ड होती है कॉन्वेक्स mirror की, ठीक है ना, तो वो ये कॉन्वेक्स mirror के लिए। नेक्स्ट करते हैं, mirror फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको लगवा रहा हूँ, ब्लू बॉक्स में से लगवा देते हैं पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, ओके। चलिए यहाँ से अगर हम बात करें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, as usual question number ninth most important है, इलेवेंथ, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन और सिक्सटीन, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा, जो कि आपको करने एग्जाम पर्पज़ के लिए। टेंथ आप जरूर करें क्योंकि आपको पता ही है कि एग्जाम में NCERT is always most important, ठीक है, जो रहती ही है हमेशा। और अगर आपको थोड़ा मिडिल तैयारी करनी है तो आप ये वाला पैराग्राफ जरूर पढ़ें जो कि आपको बहुत हेल्प करने वाला है। प्लस एग्जाम्पल नंबर 10.3 जरूर करें, कॉन्वेक्स लेंस का एग्जाम्पल है, ठीक है। Convex lens has focal length 15 centimetre, at what distance should the object be place. मैंने आपको बताया कि ऑब्जेक्ट निगेटिव लेते हैं ऑलवेज, ठीक है ना, और अब फोकल लेंथ कॉनकेव के लिए, कॉनकेव के लिए हमेशा निगेटिव होती है, ये चीज़ को हमेशा याद करके चलना है। कॉनकेव की जो फोकल लेंथ होती है वो हमेशा निगेटिव होती है और कॉन्वेक्स की पॉजिटिव होती है, ठीक है। तो यहाँ पर उसके अकॉर्डिंग आप वैल्यूज़ पुट करके आंसर निकाल सकते हैं। अगर आपको चाहिए कि भैया इन पर न्यूमेरिकल करा तो न्यूमेरिकल की एक और वीडियो आ जाएगी आपके लिए, बिल्कुल भी चिंता ना करनी किसी भी तरीके से। ओके, नेक्स्ट मूव करते चले जाते हैं धीरे धीरे धीरे। यस, यहाँ पर ये वाला देखो, जितने भी आपका पोजीशन वाले जितने भी आपके टेबल हैं वो आपको जरूर क्लियर करके चलना है, क्योंकि पोजीशन से रिलेटेड आपको पूछा है कि जी फोकस पर रखी है तो कहाँ इमेज बनेगी, कौन के लेंस है, ठीक है, सेंटर ऑफ कर्वेचर पर रखा तो कहाँ इमेज बनेगी, तो इस तरीके से आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। तो आपको टेबल जरूर ध्यान करके पढ़ना है। और जितने भी मैं spherical mirror, spherical lens, concave, convex या फिर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से भी जितने भी क्वेश्चन आते हैं मैं आपको कराने की बिल्कुल कोशिश करूंगा, ठीक है। एक ये जरूर आता है स्नेल लॉ, इसको आपको ध्यान में रखकर चलना है, ठीक है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपको जरूर पढ़कर चलना है। और ये वाला डायग्राम, इस डायग्राम से ज़रूर क्वेश्चन बनते हैं कि ये reflection है या reflection है इस तरीके से, और इनका ये यहाँ पर आपका आ, यहाँ पर कुछ फॉर्मूलेज हैं, ठीक है। ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के यहाँ पर फॉर्मूले है जो कि आपको बहुत हेल्प करने वाला है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, ठीक है। इस टाइप में ये भी आपका एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ रहता है, बट मैंने आपको जो इंपॉर्टेंट बताई वो ये बताया कि आपको यूजेस करने हैं कौन के कॉन्वेक्स लेंस के, जितने भी न्यूमेरिकल है उनको ऊपर से ऊपर से देखते जरूर चले जाएं और प्रैक्टिस जरूर करें। बिना प्रैक्टिस के कुछ नहीं होने वाला है, चाहे कितने भी हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगवा लें, पर विदाउट प्रैक्टिस नथिंग, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ पे बनता है, ठीक है, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं question number second and fifth, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि बहुत इफेक्टिव होने वाला है आपके लिए, राइट। तो ये कंप्लीट वीडियो थी मेरी तरफ से, जिसमें मैंने आपको बताया कि आप कैसे तैयारी कर सकते हैं और कैसे आप चैप्टर लाइट को कंप्लीट कर सकते हैं ईजी तरीके से। तो वीडियो मैंने ज़्यादा लेंथ ही नहीं रखी, छोटी वीडियो रखी है। और अगर आपकी हल्की सी कोई भी क्वेरी है तो कमेंट में ज़रूर बताएं, क्योंकि मैं कमेंट में आपका इंतज़ार कर रहा हूँ, आपके जो भी कमेंट आएंगे, और मैं डेली सारे कमेंट पढ़ूंगा आपके, और इसलिए एक कमेंट ज़रूर छोड़ के जाएँ, एक लाइक ज़रूर छोड़ के जाएँ। और चलिए मिलते हैं आपसे अब नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.